Hello guys, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि सर nra cet मार्च 2022 से जब लागू होने जा रहा है तो इसकी सिलेबस क्या होगी, हम इसकी तैयारी कैसे शुरू करें। देखो, जैसा कि आप सभी को पता है कि अब जो आपका यहाँ पर nra cet लागू हो जाएगा तो इसमें आपका रेलवे, एसएससी और बैंकिंग सेक्टर, इन तीनों का एग्जाम एक साथ कराया जाएगा, प्रीलिमिनरी एग्जाम, ठीक है। बाकी जो आपका मेन एग्जामिनेशन होता है वो जैसे हो रहा था वैसे ही होगा, ठीक है। वहाँ पर ना तो सिलेबस चेंज होगा, ना ही आपका यहाँ पर Exam Pattern चेंज होने वाला है। तो अब लोगों का क्वेश्चन कि सर बैंकिंग सेक्टर की जितनी भी वैकेंसी होगी उसके यहाँ पर सिलेबस में क्या हमें चेंजेस देखने को मिल सकता है, एज लिमिट क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस अब क्या होगा और Exam Pattern क्या होगा, ये सभी यहाँ पर लोगों का क्वेश्चन है। तो इस वीडियो में ये सारी चीज़ यहाँ पर क्लियर कर दूंगा। ऑल्सो आपके एग्जाम डेट क्या होने वाले है ये भी बताऊंगा। जो लोग भी तैयारी शुरू करना चाहते हैं nra cet की, वो अभी से ही कर पाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। सबसे पहले हम बात करते हैं nra cet के बारे में। देखो, अब क्या है कि यहाँ पर nra cet लागू होने जा रहा है, तो जैसे कि आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर nra cet के तीन टाइप के एग्जाम होंगे। एक आपका टेंथ लेवल का होगा, ठीक है, दूसरा आपका ट्वेल्थ लेवल का होगा और फिर आपका होगा ग्रेजुएशन लेवल का, ठीक है। ग्रेजुएशन लेवल का भी यहाँ पर आपका एग्जाम होना है। अब लोगों का क्वेश्चन है कि सर लेवल ऑफ एग्जाम कैसा रहेगा, तो तीनों का लेवल ऑफ एग्जाम अलग रहेगा, ठीक है। टेंथ लेवल का अलग रहेगा, ग्रेजुएशन लेवल का अलग रहेगा और जो आपका ट्वेल्थ लेवल है उसका भी अलग रहेगा। अब तीनों का एज लिमिट भी अलग रहेगा। यहाँ पर मैं आपको जो ओवरऑल सिलेबस बताऊंगा वो ग्रेजुएशन लेवल का बताऊंगा, because जैसा कि आप सभी को पता है कि जितने भी यहाँ पर कैंडिडेट हैं मोस्टली वो बैंकिंग सेक्टर और एसएससी के हैं मेरे चैनल पर, ठीक है। तो जो बैंकिंग सेक्टर का एग्जाम होता है उसमें आप देखो तो ज़्यादातर क्या होता है, ज़्यादातर ग्रेजुएशन लेवल पर वैकेंसी आती है। क्लर्क हो गया, पीओ हो गया, ये सारे वैकेंसी ज़्यादातर आती है तो ग्रेजुएशन लेवल पे आती है। अब हम यहाँ पर एसएससी में देखें तो सीजीएल लेवल का वैकेंसी हो गया, ठीक है, या सीएचएसएल भी आप मान के चल सकते हो, तो लगभग लेवल तो सेम ही रहता है, तो वो उस टाइप के यहाँ पर कैंडिडेट ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर रेलवे की भी बात कर ले तो यहाँ पर जेई की भी एग्जाम होते हैं, उसमें भी आपका ग्रेजुएशन लेवल का जो आपका नॉन टेक पार्ट रहता है वो पूछा जाता है। तो हम एक ओवरऑल सिलेबस देखेंगे, टॉपिक देखेंगे, एक्सपेक्टेड जो सिलेबस होने वाला है वही आपका लगभग सेम रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम सिलेबस की बात करते हैं। अब ये जो टॉपिक मैंने लिया है ये क्या है, ये कॉमन टॉपिक है, ठीक है। यहाँ पर समझो क्या है, आपको पता है कि जो आपका बैंकिंग सेक्टर का एग्जाम होता है उसमें प्रीलिम एग्जाम में क्या रहता है, क्वांट का सेक्शन रहता है, इंग्लिश रहता है और आपका जो आपका जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग है वो रहता है। जनरल अवेयरनेस आपका प्रीलिमिनरी एग्जाम में नहीं रहता। एसएससी में क्या होता है, ये तीन टॉपिक कॉमन रहते हैं और ऊपर से यहाँ पर जनरल अवेयरनेस भी उसमें ऐड किया जाता है, वो भी रहता है। रेलवे में हम देखिए तो रेलवे में क्या रहता है, रेलवे में इंग्लिश नहीं रहती, ठीक है, इंग्लिश नहीं रहती, क्वांट का सेक्शन रहता है, रीजनिंग रहता है और जनरल अवेयरनेस रहता है। यानी कि जो आपका रीजनिंग और क्वांट है वो तो कॉमन है तीनों में, ठीक है, लेकिन चेंजेस कहाँ होगा, चेंजेस होगा आपका जनरल अवेयरनेस में, इंग्लिश में आपका चेंजेस होगा।
तो जो बैंकिंग के यहाँ पर एस्पिरेंट है उनको यहाँ पर प्रिलिमिनरी एग्जाम में ये जीके की जो पार्ट है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। ये चेंजेस यहाँ पर 99% चांसेस है कि बैंकिंग एग्जाम में होगा। जो आपका मेन एग्जाम में आता था वो अब यहाँ पर प्रिलिमिनरी एग्जाम में ही जीके पूछा जाएगा। ये भी हो सकता है कि जो लेवल यहाँ पर जीके का जो जनरल अवेयरनेस होता है उसका प्रिलिमिनरी एग्जाम में जो एसएससी का रहेगा वो उसके तो यहाँ पर अकॉर्डिंग रहेगी। जो आपका मेन एग्जाम में जनरल अवेयरनेस पूछा जाता है वो रहेगा ही एज इट इज़, और वहाँ पर जो होगा वो जिस टाइप का पूछा जा रहा था उसी टाइप का पूछा जाएगा। ये यहाँ पर चेंजेस एक होने के चांसेस है। दूसरा, इंग्लिश में हम बात करें तो जो रेलवे के एस्पिरेंट है उनको यहाँ पर ऑप्शन दिया जाएगा इंग्लिश और हिंदी का, ठीक है। ये यहाँ पर ऑप्शनल पेपर अब होने वाला है, हिंदी भी इसमें ऐड किया जा सकता है, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर चेंजेस होंगे, लेकिन ये चार टॉपिक जो है आपका जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, क्वांट और इंग्लिश, ये यहाँ पर कॉमन यहाँ पर होने वाला है। तो जो लोग भी तैयारी करना चाहते हैं इन सारे टॉपिक के थ्रू अभी से तैयारी आप कर सकते हो। जहाँ तक बात रही लेवल ऑफ एग्जाम की कि एसएससी का थोड़ा अलग होता है, रीजनिंग जो होता है एसएससी में उतना टफ नहीं आता जितना कि बैंकिंग में आता है। तो उसमें क्या होगा, टॉपिक क्या रहेंगे, देखो टॉपिक क्या होगा, टॉपिक मिक्स हो जाएगा, ठीक है। टॉपिक आपको मिक्स देखने को मिलेगा, यानी कि जो एसएससी का जो यहाँ पर रीजनिंग रहेगा वो थोड़ा सा मॉडरेट हो जाएगा, जो आपका बैंकिंग का रीजनिंग रहेगा वो थोड़ा सा क्या होगा, ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो एक मॉडरेट लेवल का यहाँ पर तैयार किया जाएगा जो टॉपिक वाइज सिलेबस होंगे। और जैसे कि आप सभी देख सकते हो यहाँ पर जो ये सारे टॉपिक है ये लगभग यहाँ पर कॉमन रहता है, ठीक है। तो ये सारे टॉपिक यहाँ पर होना कंफर्म है, तो इसके थ्रू आप अभी से ही तैयारी कर सकते हो। यही आपका प्रोबेबली जो एक्सपेक्टेड सिलेबस है वो रहने वाला है, ठीक है। तो इसमें देख लो सिंप्लीफिकेशन है, इंटरेस्ट है, आपका एवरेज है, परसेंटेज है, सब कुछ इसमें टॉपिक वाइज दिया गया है। तो अभी से ही आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके तैयारी शुरू कर सकते हो। और करंट अफेयर में तो आपको कोई कन्फ्यूजन रहेगा नहीं, सिक्स मंथ का ही करंट अफेयर पूछा जाएगा। जैसे कि आपको पता है कि हर छः मंथ पे आपका यहाँ पर CET NRA का एग्जाम कंडक्ट होगा, ठीक है। हर सिक्स मंथ बाद आप इसको दे सकते हो। अगर आपने क्वालिफाई कर लिया फिर भी आप अपने स्कोर को बेटर करने के लिए छः मंथ बाद आप एग्जाम दे सकते हो। एक बार आपने एग्जाम दे दिया, क्वालिफाई कर लिया, तो उसका जो वैलिडिटी है वो थ्री ईयर का रहेगा। तीन साल तक आप उस स्कोर कार्ड पे अप्लाई कर पाओगे। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर यहाँ पर जो हमारा Exam Pattern रहेगा वो क्या रहेगा, क्या हंड्रेड मार्क्स के पूछे जाएंगे? तो चांसेस है कि बिल्कुल आपका हंड्रेड मार्क्स का ही एग्ज़ाम होगा, ठीक है। इससे ज़्यादा का यहाँ पर एग्ज़ाम होने की चांसेस नहीं है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि डेढ़ सौ का होगा, दो सौ का होगा, तो जहाँ तक मुझे लगता है ये सौ नंबर का एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। ऐसे जो ऑफिशियल सिलेबस आएगा उसमें सब कुछ क्लियर हो जाएगा। कब तक आएगा ये भी आपको मैं बताऊँगा अभी। तो जो लोग भी टेंथ लेवल में अप्लाई करना चाहते हैं उनको टेंथ लेवल का यहाँ पर क्रैक करना पड़ेगा। जो NRA CET होगा, जो ट्वेल्थ लेवल का देना चाहते हैं उनको ट्वेल्थ लेवल का यहाँ पर एग्जाम अगर देना है तो वो ट्वेल्थ लेवल में अप्लाई करें। NRA CET का जो एग्जाम होगा, जो ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम देना चाहते हैं वो ग्रेजुएशन लेवल में अप्लाई करें, ठीक है। ऐसा कुछ यहाँ पर रूल होने वाला है। अगर हम एज लिमिट की बात कर ले, देखो जो ग्रेजुएशन वाले उनके लिए एज लिमिट जो रखी जा रही है वो बीस से बत्तीस साल के बीच यहाँ पर एज लिमिट रहेगी ग्रेजुएशन वाले के लिए, ठीक है। जो ट्वेल्थ के बेसिस पे भर रहे हैं या टेंथ के बेसिस भर रहे हैं, उनके लिए जो एज लिमिट होने वाली है वो अठारह से लेकर सत्ताईस साल के बीच यहाँ पर एज लिमिट उनकी होने वाली है, ठीक है। तो ये आपका एज लिमिट nracet का रहने वाला। अगर एग्जाम डेट की बात करें कि एग्जाम कब तक होगा, सिलेबस हमें ऑफिशियल सिलेबस कब तक देखने को मिलेगा, तो मार्च में आपको ऑफिशियल सिलेबस देखने को मिलेगा, ठीक है। मार्च में आपको ऑफिशियल सिलेबस देखने को मिल जाएगा, मार्च एंड तक आप बोल सकते हो ऑफिशियल सिलेबस आ जाएगा। एग्जाम जो होगा वो सितंबर के मंथ तक जाएगा, ठीक है। इतना ईजी नहीं है कि एग्जाम हो जाए, इसके सेंटर बनाने पड़ेंगे। आपको भी पता है कि जब nracet लागू होगा तो नंबर ऑफ कैंडिडेट यहाँ पर ज़्यादा होंगे। अभी एक एसएससी का एग्जाम होता है तो उसमें आप देख सकते हो बीस लाख से ज़्यादा कैंडिडेट अपेयर होते हैं, तो यहाँ पर तो रेलवे एसएससी सब कुछ मिल जाएगा ना। तो यहाँ पर क्या होगा, ऑलमोस्ट आप मान के चलो पचास से साठ लाख कैंडिडेट यहाँ पर टेंथ लेवल या ग्रेजुएशन लेवल में शामिल डेफिनेटली होंगे, मिनिमम हम बात करें तो, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है, कंपटीशन भी वहाँ पर अच्छा खासा होने वाला है। तो सितंबर के मंथ में आपका एक्सपेक्टेड है इसका एग्जाम डेट। तैयारी अभी से शुरू करो तभी आपको सक्सेस मिलेगा। तो ये है आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको nracet के रिगार्डिंग जो भी कंफ्यूजन रहा होगा वो सारे क्लियर हो गए होंगे। और जितनी भी बैंकिंग सेक्टर का यहाँ पर वैकेंसी आएगा, रेलवे का आएगा, एसएससी का आएगा, सबके अपडेट आपको यहाँ पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करना गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.